Hello friends, welcome to my YouTube channel the pet vision. This is Sahil Malik, your host and your vet. तो मेरे प्यारे दोस्तों, जब भी हम deworming का नाम सुनते हैं तो हम बहुत ही ज़्यादा अवेयर हो जाते हैं, because हमारे चैनल के ऊपर आपको बहुत सारी ऐसी videos मिलेगी जो कि आपको प्रेरित करती है deworming करने के लिए। तो deworming करना सही है या गलत है और क्या इसके साइड इफेक्ट है, आज इस वीडियो के अंदर मैं ये चर्चा करने वाला हूं। एक बहुत ही एक बड़ा एक डाउट है जो कि इस वीडियो के अंदर मैं क्लियर कर दूंगा। प्लीज आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना। सबसे पहले तो गाइज मैं बात कर लेता हूं कि deworming के साइड इफेक्ट्स क्या हैं। बेसिकली मेरे प्यारे दोस्तों, जब भी हम कोई मेडिकेशन का यूज करते हैं हमारे बॉडी के अंदर या हमारे डॉग की बॉडी के अंदर, तो कहीं ना कहीं उसके कुछ ना कुछ साइड इफेक्ट आपको जरूर देखने को मिलते हैं। तो as it is same deworming के अंदर भी होता है। कैसे होता है? Because उसके अंदर कुछ ऐसे साल्ट्स यूज किए जाते हैं जो अपना स्पेशल वर्क तो करेंगे, यानी जो उनको किल करना था वॉर्म्स को, उनको मारे तो गए, लेकिन कुछ ना कुछ साइड इफेक्ट जरूर वो शो करेंगे। तो deworming का सबसे पहला साइड इफेक्ट तो है गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल अपसेट। बेसिकली इसके अंदर आपको क्या देखने को मिलता है, नोशिया लाइक फीलिंग जनरेट होगी डॉग की बॉडी के अंदर, जिसे हम बोल सकते हैं कि आपका जो डॉग है एक वॉमिटिंग की एक फील लेगा, या जैसे हम बोल सकते हैं ना, जैसे आप कई बार जैसे गाड़ी में ट्रैवल करते हैं तो गाड़ी में ट्रैवल करते हैं तो कई बार हमारा मन नहीं बोल देते कि हाँ कच्चा कच्चा सा एक मन हो गया, तो बेसिकली उसको नोशिया लाइक फीलिंग बोलते हैं, ठीक है। सेकेंडली आपका डॉग वॉमिटिंग कर सकता है और साथ में डायरिया जैसी प्रॉब्लम भी होने की संभावनाएं बढ़ जाती है डॉग की बॉडी के अंदर। तो सबसे पहला गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल अपसेट। सेकेंडली आता है हमारे पास कुछ एलर्जिक रिएक्शंस भी होने स्टार्ट हो जाती है deworming से। बेसिकली क्या होता है, ये बहुत ही रेयर ऐसी ब्रीड्स होती हैं जिनके अंदर एलर्जिक रिएक्शन क्रिएट होती है deworming की मेडिसिन से। बेसिकली जब deworming आप कर देते हो तो आपका डॉग ज्यादातर मात्रा में इचिंग करेगा बहुत ज्यादा, और कई बार ऐसा भी सीन देखने को मिला है कि डॉग की जो स्किन है ना, deworming की मेडिकेशन देने के बाद पूरी रेड हो जाती है। तो बेसिकली ये सारा का सारा जो है एलर्जिक फंडामेंट्स होते हैं, ठीक है। तो बेसिकली एलर्जिक रिएक्शंस हो सकती हैं, तो ये भी एक साइड इफेक्ट रहने वाला है। थर्ड हमारे नंबर पे आता है वो है हमारा एनोरेक्सिया। अब एनोरेक्सिया मीन्स क्या होता है कि डॉग को भूख लगना बड़ा ही कम हो जाता है। बेसिकली मैक्सिमम चांसेस ये होते हैं कि deworming करने के बाद आपका जो डॉग है एक्सेसिव मात्रा में खाना मांगता है और साथ में पानी की तरफ भागता है। और हमको क्या होना है, होता है कि दो से ढाई घंटे तक हमको हमारे डॉग को खाने पीने के लिए बिल्कुल भी नहीं देना होता। लेकिन ये एक सिम्टम नजर आता है बड़ा ही रेयर। तो बेसिकली ये एक साइड इफेक्ट है, इसको हम साइड इफेक्ट के अंदर इंक्लूड कर सकते हैं, जो कि आपको पता होना चाहिए। अगर आपका डॉग खाना पीना बंद कर रहा है ना तो उसमें कोई घबराने वाली बात नहीं है, ठीक है, वो खा लेगा, वो मेडिसिन की वजह से ही ऐसा रिएक्ट कर रहा है। आगे आता है हमारे पास बड़ा ही इंपॉर्टेंट है लीवर और किडनी इफेक्ट्स। बेसिकली कुछ मेडिकेशंस ऐसी होती हैं, कुछ साल्ट्स ऐसे होते हैं जो आपके डॉग के लीवर और किडनी के ऊपर भी इफेक्ट पड़ता है जिनका, ठीक है।
बेसिकली उनके अंदर जो साल्ट होते हैं ना, उनके हैवी इफेक्ट की वजह से आपके जो डॉग की लीवर और किडनी भी इफेक्ट हो जाती है। तो बेसिक से ये जो चार ऐसे साइड इफेक्ट आपको देखने को मिलेंगे जब आप अपने डॉग की deworming करोगे। तो अब माइंड के अंदर क्वेश्चन ये आता है कि यार मैंने अब ये तो जान लिया कि चलो deworming करना भी इंपॉर्टेंट है और इसके साइड इफेक्ट भी हैं और क्यों करनी चाहिए वो भी आपको पता है, ठीक है, बहुत सारी videos बनाई है मैंने, उसमें मैंने बताया है। लेकिन यार अब तो मैं तो कंफ्यूज हो गया यार अब मैं करूं या ना करूं। बहुत सारी videos के अंदर तो हमने बताया कि deworming बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, अब मैंने साइड इफेक्ट भी बता दिया आपको। तो मेरे प्यारे दोस्तों, इसका आंसर ये है, आपको अपने डॉग की deworming ज़रूर करनी है, because आप कोई भी मेडिकेशन जब लेते हो तो उसका कुछ ना कुछ साइड इफेक्ट तो आपको ज़रूर देखने को मिलता है। तो deworming करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। एक कमी रह जाती है वो आपके अंदर है, आप प्रॉपर deworming नहीं करते। अगर आप प्रॉपर deworming करोगे तो आपके डॉग की बॉडी के अंदर किसी भी तरह का कोई साइड इफेक्ट नजर नहीं आएगा deworming medicine का। अगर आप प्रॉपरली नहीं करोगे, अगर आप मान लिया कि आपने एक साल की deworming अच्छे से, एक साल फिर ड्रॉप कर दी, फिर अगले साल फिर से स्टार्ट कर रहे हो, तो आपको साइड इफेक्ट से जूझना पड़ेगा और आगे चल के ये काफी ज्यादा सीरियस सिचुएशन में कन्वर्ट हो सकता है। तो बेसिक सी बात है, आपको deworming करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। साइड इफेक्ट तो आते ही आते हैं, लेकिन आपको इग्नोर करते हुए चलना है, लेकिन deworming बड़ी ही इंपॉर्टेंट है, करना ज़रूरी है। तो मैं आशा करूंगा आज की जो हमने वीडियो बनाई है आपके लिए इंफॉर्मेटिव रही होगी। प्लीज़ हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर देना और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना। Thank you so much for watching this and please do like, subscribe, comment and share. Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।